तो कितने लोग सही जवाब देंगे ये तो वक्त बताएगा, लेकिन वक्त भी आपका बताएगा कि आप कैसे जवाब दे रहे हैं। निम्न में से सत्य कथन को आपको बताना है, ठीक है। हाँ, सबकी हाजिरी लगा दी है जी, सैंडी वर्मा जी, बसंती छिंपा जी, सन शांतनु जी, नेहा जी, सभी की हाजिरी, पारस मीणा जो रोजाना स्टूडेंट है उन सभी की wish you day with full, हाँ जी सभी की हाजिरी लग गई है। अब चलिए निम्न में से सत्य कथन बताइए भैया। खिलाड़ी लाल बैरवा राजस्थान अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं। रेहाना रिया चिश्ती राजस्थान राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष है। लक्ष्मण मीणा राजस्थान अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है जी। और कृष्णा पुनिया राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष है। इसमें से सर सत्य कौन सा है? तो सारे सत्य हैं सर। खिलाड़ी लाल बैरवा अनुसूचित जाति जो आयोग है उसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। रेहाना रियाज चिश्ती जो है वो राजस्थान राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष है और जो कि चूरू जिले से संबंध रखती है, ठीक बात है सर। लक्ष्मण मीणा राजस्थान अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति और बैरवा साहब जो है अनुसूचित जाति के, ठीक है। कृष्णा पुनिया राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये वाला है, कृष्णा पुनिया राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष है। ये सभी जो है वो सत्य कथन है। अब बढ़ते हैं आगे सर, अगले सवाल का जवाब दीजिए सर आप। तो अगला सवाल प्रस्तुत किया जाए हमारे सामने, निम्न में से सत्य कथन कौन सा है ये बताइए। राजीव अरोड़ा, राजीव अरोड़ा राजस्थान लघु उद्योग विकास निगम के अध्यक्ष हैं क्या सर? हाँ जी हाँ। इसके बाद है महादेव सिंह खंडेला राजस्थान किसान आयोग के अध्यक्ष हैं। राजीव अरोड़ा जो है राजस्थान लघु उद्योग विकास निगम के अध्यक्ष हैं। लघु उद्योगों के बारे में जरूर ध्यान रखना, आजकल खूब चर्चा में है और वैसे भी इन्वेस्टमेंट समिट जो हुआ उसकी वजह से उद्योग सारे चर्चा में आ गए हैं। और ब्रिज किशोर शर्मा राजस्थान खादी एवं ग्रामोद्योग जो बोर्ड है उस बोर्ड के क्या है, अध्यक्ष हैं, ठीक है सर। धर्मेंद्र राठौड़ राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष हैं। और अभी जो राजनीतिक घटनाक्रम राजस्थान में घटित हुआ उसमें सबसे आगे अगर किसी व्यक्ति को आपको दिख, दिखेंगे, उस दिन की घटनाएं अगर आपने देखी हो टीवी पर, तो सबसे आगे दिखेंगे आपको धर्मेंद्र सिंह राठौड़ जो कि राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष हैं। इसमें सभी कथन सत्य हैं। राजीव अरोड़ा राजस्थान लघु उद्योग विकास निगम के अध्यक्ष, महादेव सिंह खंडेला राजस्थान किसान बोर्ड, ब्रिज किशोर शर्मा राजस्थान खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड, धर्मेंद्र सिंह राठौड़ राजस्थान पर्यटन विकास निगम। निम्न में से सत्य कथन कौन सा है ये बताइए अब की बात। Rameshwar Dudi Rajasthan state agro industries development board जो है इसके अध्यक्ष है। फिर है डॉक्टर चंद्रभान बीस सूत्री कार्यक्रम जो है उसके क्रियान्वयन समन्वय समिति के अध्यक्ष हैं। रफीक खान राजस्थान राज्य अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है, हाँ जी।
यहां पर है गोपाल सिंह शेखावत, वरिष्ठ नागरिक कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं। इसमें से सभी कथन आपके क्या हैं? सत्य हैं। ये याद करने भाई परीक्षाओं में बहुत आते हैं। सत्य कथन बताइए। जुबेर खान मेवात क्षेत्रीय विकास बोर्ड के अध्यक्ष हैं, जुबेर खान साहब। लाखन सिंह मीणा डांग क्षेत्रीय विकास, ल्याओ रे डांग ल्याओ, डांग क्षेत्रीय विकास बोर्ड के अध्यक्ष हैं। और लक्ष्मण सिंह रावत जो हैं वो मगरा क्षेत्रीय विकास मंडल के अध्यक्ष हैं। कीर्ति सिंह भील मारवाड़ क्षेत्रीय जनजाति विकास बोर्ड के अध्यक्ष है। ये सभी सत्य हैं। तो इसमें जुबेर खान मेवात, लाखन सिंह मीणा डांग, लक्ष्मण सिंह रावत मगरा और कीर्ति सिंह भील मारवाड़ क्षेत्रीय जनजाति विकास बोर्ड के अध्यक्ष हैं। निम्न में से सत्य कथन बताइए भैया। भंवरू खां राजस्थान राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं। जोगेंद्र सिंह अवाना देवनारायण बोर्ड के अध्यक्ष हैं, जोगेंद्र सिंह अवाना साहब। लक्ष्मण सिंह विश्नोई राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं। ये सभी सत्य हैं। ठीक है सर, अगला बताओ, अब की बार पता चलेगा आपको। निम्न में से असत्य कथन बताओ। शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला है राजस्थान के, सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना है, चिकित्सा मंत्री प्रसादी लाल जी हैं, कृषि पशुपालन मत्स्य मंत्री लालचंद जी कटारिया हैं। इसमें सर इनमें से कोई नहीं है, अलग टाइप करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अलग टाइप। यहां इनमें से कोई नहीं, असत्य कथन पूछा है, इनमें से कोई असत्य नहीं है। तो अब की बार ऑल नहीं करना, नन ऑफ these आपको करना है, समझ गए, नन ऑफ these करना है। इसके बाद अगला, राजस्थान के शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला के संबंध में आपको सत्य कथन असत्य कथन बताना है। वर्तमान में ये बीकानेर पश्चिमी सीट से विधायक हैं, पूर्व में ऊर्जा एवं जल संसाधन मंत्री रह चुके हैं। इनका जन्म जयपुर में हुआ है। बीकानेर पश्चिमी सीट से छठी बार दो हज़ार अठारह में विधायक बने थे। इसका सही जवाब आने दो, आने दो, आने दो, आने दो। इसका सही जवाब, हाँ जी, राजस्थान के शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला के संबंध में असत्य कथन आपको बताना है। तो बी डी कल्ला जी के बारे में सब बच्चे बच्चे जानते हैं कि भाई साहब ये बीकानेर पश्चिमी सीट से क्या है, वर्तमान में पश्चिमी सीट से विधायक हैं बीकानेर पश्चिमी से। ऊर्जा जल संसाधन मंत्री भी पहले रह चुके हैं, अभी शिक्षा मंत्रालय का प्रभार इनके पास है। इनका जन्म जयपुर में हुआ, सही बात है सर, नहीं हुआ ये गलत बात है। इनका जन्म बीकानेर में हुआ, समझ गए ना, इनका जन्म कहाँ हुआ? बीकानेर में हुआ, इसीलिए पश्चिमी सीट से लगातार कितनी बार, छह बार विधायक रहे। तो ये आपका सी ऑप्शन जो इसका है वो गलत है। चलिए सर अगला सवाल लाइए आप। तो अगला सवाल है, राजस्थान के सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना के संबंध में असत्य कथन बताइए क्या होगा। असत्य कथन बताइए क्या होगा। वर्तमान में छोटी सादड़ी से ये विधायक हैं, तीन बार निम्बाहेड़ा विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व इन्होंने किया है।
इनकी स्नातक की पढ़ाई नीमच में हुई है और चित्तौड़गढ़ लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से ये संसद सदस्य भी रहे हैं। इनमें से कौन सा है ये बताइए। वर्तमान में ये छोटी सादड़ी से विधायक हैं क्या? तीन बार निम्बाहेड़ा विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व इन्होंने किया है क्या? इनकी स्नातक की पढ़ाई नीमच में हुई है क्या? ये चित्तौड़गढ़ लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जो है, ठीक है, वहां से निर्वाचन हुए हैं क्या? तो प्रेम नोखवाल का एकदम सही जवाब आया सर। अब की बार है ना, इसमें बहुत कंफ्यूजन वाला मामला है। ये छोटी सादड़ी से विधायक नहीं है भैया, ये निम्बाहेड़ा से ही विधायक हैं और आपको पता होना चाहिए निम्बाहेड़ा से ये क्या है, विधायक है। तो तीन बार निम्बाहेड़ा विधानसभा क्षेत्र से पहले भी इन्होंने प्रतिनिधित्व किया है। इनकी स्नातक की पढ़ाई नीमच मध्य प्रदेश में हुई है। ये चित्तौड़गढ़ लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सांसद भी चुने जा चुके हैं और वर्तमान में हमारे सहकारिता मंत्री हैं। चलिए अगला सवाल देखिए क्या है। पहला कथन इसमें असत्य था, निम्न में से असत्य कथन बताइए। सार्वजनिक निर्माण विभाग भजनलाल जाट के पास है, जाटव है वैसे। सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्री टीकूराम जूली है। दे उद्योग एवं देवस्थान विभाग शकुंतला रावत साहब के पास है। तो यहां पर आपको सही तो जब पता ही चल रहा होगा ये जाटव साहब हैं, ठीक है। सार्वजनिक निर्माण विभाग पी डब्ल्यू डी विभाग भजनलाल जाटव के पास है। शकुंतला रावत के पास कौन सा विभाग है? उद्योग देवस्थान विभाग इनके पास है। उद्योग एवं देवस्थान विभाग शकुंतला रावत जी के पास है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आपका क्या है, डी है। इनमें से कोई भी असत्य नहीं है, ध्यान रखना। पंचायती राज मंत्री कौन है राजस्थान के, ये भी जरा बताइएगा, ठीक है। पंचायती राज मंत्री कौन है राजस्थान के, कौन से मीणा साहब हैं? सार्वजनिक निर्माण पी डब्ल्यू डी विभाग भजनलाल जाटव के पास है, सामाजिक न्याय टीकूराम जूली और देवस्थान शकुंतला रावत जी के पास है। चलो सर आगे बढ़िए, आप तो हमें ये सब आ रहा है। पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री इनमें से कौन है? ममता भूपेश महिला एवं बाल विकास विभाग की मंत्री है और कैबिनेट स्तर का दर्जा है। हाँ, रमेश मीणा जो है वो पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री हैं। विश्वेंद्र सिंह जो है वो पर्यटन मंत्री हैं और अभी हाल ही में पर्यटन विभाग राजस्थान के द्वारा जो प्लेस ऑन व्हील्स जो राजस्थान में चल रही थी पिछले कोविड नाइन्टीन की वजह से बंद कर दी, उसे गांधीनगर रेलवे स्टेशन से वापस क्या किया गया है, कल शुरू किया गया है, आपको ये पता होगा। हाँ जी, रमेश मीणा पंचायती राज मंत्री हैं, विश्वेंद्र सिंह पर्यटन मंत्री हैं, रमेश मीणा पंचायती राज, ममता भूपेश ग्रामीण विकास विभाग, गोविंद राम मेघवाल, गोविंद राम के बारे में बताइए। और आपको मैं बहुत बार ये बात बता चुका हूं कि राजस्थान में एक लोचा बहुत बड़ा है। राजस्थान की विधानसभा में कभी भी दो सौ विधायक आज तक ऐसा नहीं हुआ है जब पूरे पांच साल के कार्यकाल के दौरान दो सौ विधायक राजस्थान की विधानसभा में कभी एक साथ बैठे। और मैंने कहा भी था, मैंने जिस दिन दो सौ की संख्या पूरी हुई थी उस दिन कहा था कि अब किसी न किसी का नंबर आने वाला है। और आपको पता होगा सरदार शहर विधानसभा क्षेत्र से, सरदार सरदार शहर विधानसभा क्षेत्र से विधायक, ठीक है, कौन है? भंवर कौन से शर्मा जी हैं, जरा बताइए कौन से शर्मा जी हैं जिनका नंबर आ गया है। और ये आपको पता होगा राजस्थान की वापस संख्या कम हो चुकी है। अब यहां भी देखते हैं उपचुनाव होगा या नहीं। अगर इसी साल अभी दो तीन महीने में उपचुनाव हो जाता है तो ठीक है, वरना अंतिम छह महीने में यहां चुनाव फिर हो नहीं पाएगा। ठीक है, हाँ जी। तो चलिए अब बताइएगा यहाँ पर क्या है, कौन से शर्मा जी, कौन से विधायक सरदार शहर से हैं जिनका अभी हाल ही में निधन हो चुका है। ये सरदार शहर से थे। हाँ, गोविंद राम आपदा प्रबंधन जो है उसके मंत्री थे। तो राजस्थान के विधायकों की संख्या वापस कितनी हो गई है भाई, एक सौ निन्यानवे हो गई है अभी राजस्थान में, क्योंकि कल भंवरलाल शर्मा जी का क्या हो गया है, निधन हो गया है, जो कि सरदार शहर से भंवरलाल शर्मा बड़े कद्दावर नेता थे, आपको पता होगा। भंवरलाल शर्मा जी जो है, आपको पता है जब सचिन पायलट साहब और ये अशोक गहलोत जी का इससे पहले जब एक व्यापक बातचीत हुई थी, उस समय फोन टेपिंग का मामला किस पर लगाया गया था, ये सचिन पायलट के प्रबल समर्थक माने जाते थे भंवरलाल शर्मा जी, और उस समय गजेंद्र सिंह जी शेखावत से इनके संबंध और आपसी बातचीत बताई जा रही थी कि कांग्रेस पार्टी को तोड़ने का काम ये कर रहे हैं। तो ये भंवरलाल शर्मा, यहां मैं दोबारा इसको साफ लिख देता हूं, भंवरलाल शर्मा, भंवरलाल शर्मा जी जो हैं ये बहुत कद्दावर नेता थे कांग्रेस पार्टी के मेरे दोस्तों, और लंबे समय से सरदार शहर विधानसभा क्षेत्र में इनका बड़ा दबदबा था। तो अभी हाल ही में इनका क्या हो चुका है, निधन हो चुका है। अब वापस ये विकेट गिरने के बाद वापस राजस्थान की विधानसभा की संख्या एक सौ निन्यानवे हो गई है। और ऐसा आज से नहीं, वर्षों से ये राजस्थान की विधानसभा के बारे में जो चर्चा चलती आ रही है वो लगातार सत्य साबित हो रही है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अभी यहाँ पर सब बात हो गई है। ये आपदा प्रबंधन मंत्री हैं, ये बाल विकास, महिला बाल विकास, पंचायती राज और पर्यटन मंत्री हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अभी अगला सवाल क्या है सर, राज्य के जल संसाधन व I N G P मंत्री कौन है? इनमें से एक वो मंत्री है जो जल संसाधन और इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है उसके मंत्री हैं, ये बताइएगा। हाँ जी, आज इनका अंतिम संस्कार है, सही बात है। चलिए इनमें से वो बताइए, महेश जोशी, महेंद्रजीत सिंह, शांति धारीवाल, प्रसादी लाल जी मीणा। चिकित्सा मंत्री प्रसादी लाल मीणा, नगरीय विकास एवं शहरी विकास मंत्री जो है वो शांति धारीवाल है, और महेश जोशी सचेतक के रूप में भी काम करते हैं राजस्थान की विधानसभा में, ये ध्यान रखना। हाँ जी, सात बार विधायक रहे हैं, सही बात है भाई। तो बहुत बड़े कद्दावर नेता थे भंवरलाल जी शर्मा साहब। राजस्थान की विधानसभा में बड़ा दबदबा था, क्योंकि लंबे समय से सरदार शहर विधानसभा क्षेत्र से ये जीतते आ रहे थे।
हाँ, यहाँ पर है राज्य के जल संसाधन एवं I N G P मंत्री कौन है? जल संसाधन एवं I N G P मंत्री महेंद्र सिंह जी हैं, ठीक है। तो बताइए महेश जोशी के पास कौन सा मंत्रालय है? राष्ट्रीय जल संरक्षण में राजस्थान सेकंड नंबर पर है, सही बात है भाई। राजस्थान कौन कौन से नंबर पर है एक बार फटाफट सुन लीजिए। जल जीवन Mission जो है ना, जल जीवन Mission, जल जीवन Mission, इस Mission के अंतर्गत राजस्थान जो है वो चौदहवें नंबर पर है। जल जीवन Mission में चौदहवें नंबर पर है। इसके अलावा फूड सेफ्टी जो है, फूड सेफ्टी, ये फूड सेफ्टी इंडेक्स के मामले में जो राजस्थान है पूरे देश भर में ये दसवें नंबर पर है फूड सेफ्टी में। Khelo India youth games, Khelo India youth games जो हुए उसमें दसवें नंबर पर राजस्थान का नंबर आया, ठीक है। नेशनल फूड सिक्योरिटी जो है, ठीक है, उसके अंदर नेशनल जो हेल्थ सर्वे हुआ था फाइव नंबर, उसमें स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने के मामले में, स्वास्थ्य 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 बीमा प्रदान करने के मामले में, बीमा प्रदान करने के मामले में राजस्थान जो है वो पहले नंबर पर रहा। यानी अभी हाल ही में नेशनल हेल्थ सर्वे जो हुआ था, फैमिली हेल्थ सर्वे, उसके अंतर्गत जो है वो आपको ध्यान रखना है कौन से नंबर पर, पूरे देश भर में स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने के मामले में पूरे देश में नंबर वन आया था, ठीक है। हाँ, महेश जोशी जो है वो भूजल मंत्री हैं, खूब चर्चा में आए थे। भूजल मंत्री जो है वो कौन है? ये साहब हैं, ठीक है। तो ये सब आपको ध्यान रखना। इसके अलावा शिक्षा में अगर बात करें राजस्थान की, शिक्षा परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स जो है उसमें केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने लेवल थर्ड थर्ड का राज्य घोषित किया राजस्थान को, लेवल थर्ड का राज्य राजस्थान को क्या किया है, घोषित किया। राष्ट्रीय जल संरक्षण में राजस्थान का कौन सा नंबर है? सेकंड नंबर है, ठीक बात है सर। ये सारी बातें। और अभी हाल ही में पुलिस गेम्स जो हुए हैं उस पुलिस गेम्स में पूरे देश भर में पहले स्थान पर रहा था राजस्थान, ये भी आपको ध्यान रखना है। प्लस बेरोजगारी में हमारा दूसरा नंबर है, बेरोजगारी में हमारा कौन सा नंबर है? दूसरा नंबर बेरोजगारी का है, ये भी जरा याद कर लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो महेंद्रजीत सिंह जी है। चलिए अगले सवाल पर, महेंद्रजीत सिंह मालवीय का नाम आपको सुना होगा। राज्य के खान एवं पेट्रोलियम विभाग के मंत्री प्रमोद भाया जैन है या प्रताप सिंह खाचरियावास है या हेमाराम चौधरी है या साले मोहम्मद है, इनमें से कौन है? हाँ जी जी, जल संरक्षण में यू पी फर्स्ट है, राजस्थान का सेकंड स्थान है। Very good very good very good, आपको बहुत चीजें याद है और इन सवालों के जवाब देखकर मुझे संतोष है कि आपकी तैयारी अच्छी है। हाँ, बेरोजगारी में खट्टर सरकार पहले नंबर पर है। खान एवं पेट्रोलियम विभाग के मंत्री प्रमोद भाया जैन है। प्रताप सिंह जी खाचरियावास के पास खाद्य एवं खाद्य एवं आपूर्ति विभाग है। खाद्य एवं क्या है? आपूर्ति विभाग है, ठीक है, आपूर्ति विभाग है। हेमाराम चौधरी जी के पास बूढ़ा मालानी बाड़मेर से आते हैं और इनके पास जो है ना पर्यावरण विभाग है। कौन सा विभाग है? पर्यावरण विभाग के मंत्री हैं। साले मोहम्मद जो है वो जैसलमेर से आते हैं, आपको पता होगा, और ये जो है वो अल्पसंख्यक मंत्रालय के मंत्री हैं। कौन से? अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री कौन है? साले मोहम्मद। ये सब बता दिया है हमने। प्रमोद भाया जैन पेट्रोलियम विभाग, खान विभाग, प्रताप सिंह खाचरियावास खाद्य एवं आपूर्ति विभाग, हेमाराम चौधरी पर्यावरण विभाग के मंत्री और साले मोहम्मद जो है वो अल्पसंख्यक विभाग के मंत्री हैं सर। चलिए अगले सवाल पर बात करते हैं। राजस्थान के उद्योग मंत्री इनमें से कौन है? ममता भूपेश जी जो है ना वो महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं, ठीक है। रमेश मीणा जी पंचायती राज मंत्री है। रामलाल जाट नहीं है। शकुंतला रावत इसका राइट आंसर है भाई। क्या है? शकुंतला रावत जी इसका राइट आंसर है। और ये बानसूर विधानसभा क्षेत्र जो है ना अलवर का, कहां से? बानसूर विधानसभा क्षेत्र कौन से जिले का है सर? अलवर का। अलवर के बानसूर विधानसभा क्षेत्र से क्या करती है? संबंध रखती है मेरे दोस्तों। चलिए आगे बात करते हैं। आगे क्या है सर? ओहो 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 ओहो, क्या हो गया? चलिए यहां पर नेक्स्ट सवाल जो आपका है वो ये रहा, राज्य के विभिन्न मंत्रियों के संदर्भ में सत्य कथन बताइए। ममता भूपेश सिकराय विधानसभा क्षेत्र दौसा से आती है, बात एकदम सही है। टीकाराम जी जूली अलवर ग्रामीण से आते हैं, सही है सर। रामलाल जाट मांडल विधानसभा क्षेत्र से आते हैं और रमेश मीणा जी जो है वो पंचायती राज मंत्री हैं और सपोटरा करौली से आते हैं सर। इसमें तो मुझे सही लग रहे हैं सारे, ठीक है ना। ममता भूपेश सिकराय दौसा से, टीकाराम जूली अलवर ग्रामीण से, रामलाल जाट मांडलगढ़ भीलवाड़ा से, रमेश मीणा सपोटरा करौली से। क्लास बड़ी शानदार है, सवाल बड़े बेहतरीन है, सब याद करिए, सगले सही है सर, सगले सही है क्या? ठीक है। तो चलिए ये टीकाराम जूली, ममता भूपेश, रमेश मीणा याद कर लीजिए, ये कम याद हो सकता है आपको। रम, रामलाल जाट जो है वो आपको पता है मांडलगढ़ विधानसभा क्षेत्र भीलवाड़ा से संबंध रखते हैं, ठीक है सर। अगला, महिला एवं बाल विकास मंत्री ममता भूपेश का जन्म स्थान कौन सा जिला है? अलवर है, दौसा है, झुंझुनू है, जयपुर है। सर ये सवाल जो है ना बड़े, आज आपने तो खतरनाक सवाल बनाए हैं सर। महिला एवं बाल विकास मंत्री ममता भूपेश का जन्म स्थान कौन सा है? अलवर, दौसा, झुंझुनू, जयपुर। सर इनका विधानसभा क्षेत्र तो दौसा में है, ठीक है, विधानसभा क्षेत्र तो दौसा में है, हाँ जी, यहां पर दौसा में इनका सिकराय विधानसभा क्षेत्र दौसा का है, लेकिन जन्म स्थान जरूर ध्यान रखना झुंझुनू जिले में इनका। कहाँ है इनका जन्म? झुंझुनू जिले में हुआ है ममता भूपेश का, लेकिन बाद में आपको पता ही है स्थान बदल जाते हैं, तो अभी दौसा जो है वहां से क्या है विधायक है, ठीक है। राज्य मंत्री परिषद में कुल कितने नए कैबिनेट मंत्री बनाए गए भैया? कुल नए कितने कैबिनेट मंत्री बनाए? मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने जो है ना वो कितने कैबिनेट, अब टोटल हमारे मंत्रालय में तीस मंत्री हैं और मैंने आपसे पूछा कितने नए मंत्री बनाए थे उन्होंने, कितने नए कैबिनेट मंत्री बनाए थे, ठीक है। टोटल ग्यारह नए मंत्री बनाए, उसमें कैबिनेट मंत्री राजस्थान सरकार के द्वारा कितने बनाए गए थे, आपसे यह सवाल पूछा जा रहा है। तो जरा बताने का कष्ट कर सकते हैं क्या आप? क्या इतनी बात आपको याद रह जाएगी क्या? इतने लंबे समय तक सर हमारी याददाश्त तो इतनी है नहीं, कैसे याद करें हम ये सब, है ना। आप तो है ना हमको याद करा के छोड़ोगे, क्या करें अब आपका भी। हम्म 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 हाँ जी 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 हाँ। चलिए सर, कोई आठ कोई ग्यारह, जैसे सर सविता पूनिया हनुमानगढ़ की है, लेकिन हाँ वैसे ही वैसे ही वैसे ही वैसे ही वैसे ही मेरे मित्रों आप सभी को याद होना चाहिए। क्या होना चाहिए सर कि हमको क्या बताना है आज? ठू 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 सर नए मंत्री हमको याद नहीं है, क्या करें, कैसे याद हो गए सर ये सब? याद हो जाएंगे भैया। चार मंत्री बनाए गए थे, सबका जवाब एकदम राइट नु आ रहा है। नए कैबिनेट मंत्री पूछा है मैंने, मंत्री नहीं पूछा रे पागलों, जो जवाब दे रहे हैं ना गलत है, उनकी करनी पड़ेगी पिटाई, उनकी करनी पड़ेगी पिटाई, ठीक है ना, वरना तो आप लोग कहाँ मानने वाले हो, इतने जल्दी मानने वाले हो नहीं। आपसे पूछा है नए कैबिनेट मंत्री कितने बनाए, तो टोटल मंत्री ग्यारह बनाए थे, उसमें से चार कैबिनेट मंत्री बनाए गए थे, ध्यान रखना है। चलिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं सर। अगला सवाल सर क्या है, राजस्थान सरकार के नए मंत्री परिषद में कुल कितने कितनी महिला मंत्री है ये बताइए भाई। राजस्थान सरकार के नए मंत्री परिषद में कुल कितनी महिला मंत्री है? महिला मंत्रियों की बात पूछी जा रही है, तो मेरे हिसाब से चार है या तीन है या दो है या एक है या बताइए सात है, कितनी महिला मंत्री है राजस्थान के मंत्री परिषद में? हाँ जी चलिए यहां पर है कि भैया नए मंत्री परिषद में कुल कितनी महिला मंत्री है, तो देखिए नाम आपको याद होने चाहिए। एक नाम तो शकुंतला रावत का आजकल खूब चर्चा में है, शकुंतला रावत साहब का खूब चर्चा में है। एक अभी आपको ममता भूपेश बताई दिया, ममता भूपेश बताया है सर अभी। एक आपको याद होना चाहिए जाहिदा खान, जाहिदा खान। ये तीन नाम आपके रटे हुए होने चाहिए। इसके अलावा राजस्थान के मंत्रिमंडल में कोई महिला है तो उसका नाम आप बता सकते हैं, ठीक है। हाँ जी जी पूजा राज जी, ये राजस्थान के सभी मंत्री आपको करवाए जा रहे हैं ना, सभी विभाग, सभी मंत्री, ये कितने शानदार सवाल है। तो ये तीन महिला मंत्री राजस्थान के मंत्री परिषद में है, जिसमें से ममता भूपेश पहले से ही शामिल थी, लेकिन शकुंतला रावत और जाहिदा खान को बाद में बनाया गया जब दूसरी बार विस्तार किया गया मंत्रिमंडल का, ठीक है, लंबे घटनाक्रम के बाद। इसमें से ध्यान रखना, ममता भूपेश और शकुंतला रावत ये जो दो है ना, ये तो कैबिनेट मंत्री है। क्या है? ये तो कैबिनेट मंत्री है मेरे दोस्तों। और जाहिदा खान जो है वो राज्य मंत्री है। जाहिदा खान क्या है? राज्य मंत्री है शिक्षा मंत्रालय में, यानी बीडी कल्ला जी का सहयोग करने वाली मंत्री जाहिदा खान है। और शकुंतला रावत और ममता भूपेश अपने मंत्रालय की राजा है, अपने मंत्रालय की क्या है? राजा है। इनका निर्णय ही इनके मंत्रालय में सर्वोपरि होता है। लेकिन जाहिदा खान के ऊपर जो है वो आपको पता होना चाहिए कौन से मंत्रालय में, शिक्षा मंत्रालय में बीडी कल्ला जो है वो कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं। तो इसका राइट आंसर जो था वो तीन था। ठीक है सर, आगे बढ़िए। अब सवाल तो सर अच्छे हैं। हाल ही में राजस्थान में कितने विधायकों को संसदीय सचिव बनाया गया? देखो संसदीय सचिव की चर्चा चली थी एक बार कि दस संसदीय सचिव जो हैं वो हमारे बनाने वाले हैं गहलोत साहब, लेकिन फिर विपक्ष ने हो हल्ला मचा दिया कि इतने आपने मंत्री बना लिए, इतने आपने सलाहकार बना लिए, और आपको सात सात आठ आठ सलाहकारों की जरूरत पड़ रही है, फिर ओ एस डी अलग है आपके, तो कैसे काम चलेगा भाई हमारे मुख्यमंत्री जी का। तो इसको ध्यान में रखते हुए फिर अभी तक किसी भी संसदीय सचिव को नहीं बनाया गया, हालांकि सात से आठ जो है उनके सलाहकार जरूर बनाए गए। तो इस सवाल का जवाब आपको कुछ भी नहीं देना है। वर्तमान में राजस्थान मंत्री परिषद में कुल मंत्रियों की संख्या कितनी है? राजस्थान के मंत्रिमंडल में आपको पता होगा अधिकतम तीस मंत्री बनाए जा सकते हैं। कितने? तीस मंत्री, यानी दो सौ विधानसभा सीट है तो इसका पंद्रह प्रतिशत अधिकतम मंत्री राजस्थान में बनाए जा सकते हैं। ये आपको जानकारियां होगी मेरे हिसाब से, ठीक है। कितने अधिकतम मंत्री बनाए जा सकते हैं? पंद्रह परसेंट मंत्री अधिकतम बनाए जा सकते हैं। और न्यूनतम कितने बनाए जा सकते हैं? न्यूनतम राजस्थान में बारह मंत्री बनाए जा सकते हैं, आपको यह भी जानकारी होगी। तो यहां याद रखिएगा, राजस्थान में अभी तीस के तीस मंत्री अशोक गहलोत जी ने बना रखे हैं, ठीक है। हाँ जी, राजस्थान में अशोक गहलोत जी अधिकतम तीस ही बना सकते हैं मैक्सिमम, ये इतने मैक्सिमम है, इससे ज्यादा अशोक गहलोत जी चाहकर भी नहीं बनाए जा सकते, ठीक है। तो ये याद रखना, राजस्थान में मंत्रियों की कुल संख्या पूछिए तो तीस मंत्री राजस्थान में आज की तारीख में हैं। हाँ जी, चलिए, निम्न में से महिला कैबिनेट मंत्री कौन है? जाहिदा खान, शकुंतला रावत और ममता भूपेश। सर हमको यहाँ कुछ लोचा लग रहा है, लोचा ये लग रहा है कि सर ये बी एवं सी होना चाहिए था, ये बी एवं क्या होना चाहिए था? सी होना चाहिए था। तो सर आप भी है ना क्या करते हो, कमाल करते हो, क्या करते हो सर, इसको ही सी बना दो ना। हाँ जी सर, इसको क्या बना दिया है हमने? सी बना दिया है, ये सी है।
तो यहां पर क्या है, जाहिदा खान जो है वो राज्य मंत्री है मेरे दोस्तों। क्या है, ये राज्य मंत्री हैं। ये शकुंतला रावत और ममता भूपेश दोनों कैबिनेट मिनिस्टर हैं। तो अब आपको पता चल गया होगा सही जवाब इसका क्या है सर। अगला सवाल देखिए सर क्या है, यहां पर है राजस्थान में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा संचालित किस योजना का उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को शुभारंभ किया गया था सर? राजस्थान महिला एवं बाल विकास विभाग जिसकी मंत्री ममता भूपेश है द्वारा संचालित किस योजना का उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को शुभारंभ किया गया था? सर राजस्थान की वेरी मोस्ट योजना है, दस साल बारह साल से लेकर के जो है पंद्रह साल पंद्रह साल से लेकर पैंतालीस साल तक की जितनी भी महिलाएं राजस्थान में, उनको आंगनबाड़ी और विद्यालयों के माध्यम से क्या किया जा रहा है, सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाने के लिए, स्वच्छता के प्रति जागरूक करने के लिए, मातृत्व मृत्यु दर को कम करने के लिए ये जो है वो शुरुआत की जा रही है। और बाल मृत्यु जो है उसको कम करने के लिए राजस्थान सरकार ने उड़ान I am शक्ति योजना की शुरुआत इस दिन की थी। क्या है, बालिका विकास योजना नहीं, इस दिन शुरू नहीं हुई थी, ठीक है। इसके बाद सर उड़ान के साथ शक्ति योजना नहीं, उड़ान के साथ शक्ति नहीं, जागृति बाल विकास योजना नहीं, ये ध्यान रखना, ये है I am शक्ति उड़ान योजना। I am शक्ति उड़ान योजना जो है वो राजस्थान में सभी महिलाओं को सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाने के लिए उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को राजस्थान सरकार के द्वारा चलाई गई एक योजना है। उसमें आंगनबाड़ी केंद्र और स्कूलों के माध्यम से सभी किशोरी और महिलाओं को क्या किया जाएगा, सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध करवाए जाएंगे, जिससे बाल मृत्यु दर में कमी आ सके और महिला मृत्यु दर में भी कमी हो सके, ठीक है। तो ये सब आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट था। उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की डेट जो है ना वो ऐसे रट्टा मार लो, खुद का जन्मदिन भूल जाना लेकिन ये डेट नहीं भूलनी है। उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, चार बार बोलो और फिर याद हो जाएगी। Rajiv Gandhi fintech digital institute की स्थापना कहां पर की जाएगी? जाएगी नहीं, कर दी है। आपको कल की सुजस बुलेटिन में उसके बारे में पूरा चिट्ठा बताया था कि भाई कितने कितने कार्यक्रम और कौन कौन सी चीजें यहां पर है, ठीक है। तो चलिए इसका सही जवाब जो है वो क्या है कि Rajiv Gandhi fintech digital institute, जिसका नाम क्या रखा गया है, राजीव गांधी, ठीक है। एक और है डिजिटल इंस्टीट्यूट भी है, और इसके अलावा Rajiv Gandhi advance technology centre, Rajiv Gandhi Rajiv Gandhi computer and advance technology centre जो है वो राजस्थान के कहां पर खोला गया है, जयपुर में खोला गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए दो बात बता रहा हूं, अगर आपसे पूछा जाए फिनटेक फिनटेक यूनिवर्सिटी कहां खोली जा रही है, फिनटेक यूनिवर्सिटी खोली जा रही है मेरे दोस्तों जोधपुर में। कहां पर? जोधपुर में। यूनिवर्सिटी कहे या इंस्टीट्यूट कहे एक ही समझना है, लेकिन अगर वो कहे फिनटेक पार्क कहां खोला जा रहा है, फिनटेक पार्क, ये फिनटेक पार्क मेरे दोस्तों जयपुर में खोला जा रहा है। ये सवाल परीक्षा में आया है इसलिए मैंने आपके लिए लिया है। तो Rajiv Gandhi fintech digital institute है, फिनटेक इंस्टीट्यूट की बात कर रहा है या यूनिवर्सिटी की बात कर रहा है तो वो जोधपुर में है, और फिनटेक पार्क की बात अगर वो करे तो वो कहाँ है? जयपुर में है। ऐसे आपको अंतर दोनों में ध्यान रखना है, पार्क जयपुर में, इंस्टीट्यूट जोधपुर में। चलो जी अगली बात सर करो। हाँ जी सर, ये लो जी, विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास पांच फरवरी दो हज़ार बाईस को राजस्थान में कहां पर किया गया था ये बताइए। विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास पांच फरवरी दो हज़ार बाईस को राजस्थान में कहां पर किया गया था? किशनगढ़, सांगानेर, चौक, चूक, जोधपुर, है ना। तो सर याद है, आगे चलो, आगे चलें तो चौक गांव में विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन हुआ है। विश्व का सबसे बड़ा cricket stadium Modi cricket stadium Gujarat में है। दूसरा सबसे बड़ा cricket stadium Melbourne cricket stadium Australia में है। और उसके बाद तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान के चोमू के जयपुर के चौक गांव में बन रहा है। और यह है राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन यानी आर सी ए के द्वारा बनाया जा रहा है, जिसके अध्यक्ष जो हैं वो कौन है भैया? वैभव गहलोत है। लेकिन अभी उनकी पता ही है वहां चुनाव नहीं हो पा रहे सुप्रीम कोर्ट की रोक की वजह से, और अब हो सकता है उसका पूरा कार्यभार बी सी सी आई के पास चला जाए। जयपुर थिएटर फेस्ट का आयोजन जयपुर में कब किया गया? जयपुर थिएटर फेस्टिवल का आयोजन जो है वो कब किया गया? ठीक है भैया, मार्च दो हज़ार बाईस में ये जयपुर थिएटर फेस्ट का आयोजन जयपुर में किया गया था। बतूल बेगम का संबंध राजस्थान की किस गायन परंपरा से है ये बताइए। बतूल बेगम का संबंध राजस्थान की किस गायन परंपरा से? ये सवाल हूबहू जैसा मैंने आपसे पूछा है ऐसा का ऐसा सवाल परीक्षा में आया है। ये जैसे आपके सामने लिखा है यही सवाल परीक्षा में आया है कि बतूल बेगम का संबंध राजस्थान की किस गायन परंपरा से है? कवाली, गंधर्व, फड़, मांड। तो मांड गायकी से संबंध है इनका, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अगला सवाल, साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस राजस्थानी भाषा के लिए किससे दिया गया? ये सवाल भी हूबहू परीक्षा में राजस्थान के अधीनस्थ बोर्ड में पूछा गया है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस राजस्थानी भाषा के लिए किसको दिया गया, ये आपको बताना है। और दो हज़ार बाईस का भी राजस्थानी भाषा के लिए अकादमी पुरस्कार मिल चुका है, आपको पता होगा। आशीष का नाम ये आपको याद होगा, आशीष कुमार जो है उनको दो व्यक्ति हैं, एक तो इस बार युवा पुरस्कार साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार दिया गया है और एक साहित्य अकादमी बाल पुरस्कार, दो अलग अलग पुरस्कार राजस्थानी भाषा के लिए दिए गए हैं, ठीक है। तो इसका दो हज़ार इक्कीस का तो आप सबको याद होगा, मिठेश निर्मोही को दिया गया है और नमिता गोखले का अंग्रेजी भाषा के लिए दिया गया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। दो हज़ार बाईस के भी आपकी परीक्षा की दृष्टि से बड़े इंपॉर्टेंट है। एक हनुमानगढ़ के व्यक्ति को दिया गया है, ठीक है, ये ध्यान रखना जी।